हेलो बच्चों, आज हम देखने वाले हैं छठी कक्षा की हिंदी। ठीक है, हिंदी सुलभ भारती। आप देख सकते हो, आपके पास अगर बुक नहीं है इस टाइम पे, क्योंकि लॉकडाउन का समय है, तो आप देख सकते हो आपके बुक का कवर भी कुछ इस तरीके से है। आपका जो पहला वीडियो जो मैंने बनाया था वो था मेला, और उसके बाद ये जो आपका पहला लेसन है वो है सैर। ठीक है, इसके पहले भी एक वीडियो बनाया हुआ है, वो वो भी क्या था, वो भी एक चित्रात्मक वर्णन था, मतलब चित्र दिए गए थे बिल्कुल इसी तरीके से और आपको वर्णन करना था, तो वो मैंने अच्छे से वर्णन कर किया हुआ है और लिख के भी दिया हुआ है, तो आप वहाँ पे जाके अच्छे से देख सकते हो, प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो अगर आपने नहीं देखा होगा तो। तो चैनल को पहले ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। बेल आइकन प्रेस कर लेंगे तो उससे होगा ये कि जब मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा, आपको ईजिली उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा, तो आप जाके देख सकते हो। वीडियो को पूरा देखिए, स्किप मत करिए, पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, क्योंकि बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करूँगी मैं इसे, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ चित्र दिए गए हैं और सभी चित्रों को अच्छे से एक्सप्लेन करना ज़रूरी है। ठीक है, तो मैं आपको सभी चित्रों का वर्णन अच्छे से करके बताऊँगी और आपको बहुत ही अच्छे से देखना है। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए, ठीक है, और अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिए और उनको भी बोलिए सब्सक्राइब करने के लिए। तो देखिए, जो पहला पार्ट है वो है सैर। सैर अर्थात सफ़र करना, यात्रा करना, भ्रमण करना या घूमना। ठीक है, और हमें पता है हम सबको घूमना बहुत पसंद है। गर्मी आती है तो गर्मी का सीज़न मतलब वैकेशन, तो आप क्या करते हो, गर्मी की छुट्टियों में आप घूमने जाते हो, कभी मामा के घर या कभी गांव। ओके, तो आप भी घूमने जाते हो। तब जब आप घूमने जाते हो तो क्या आप पैदल जाते हो? नहीं। ठीक है, अब अगर आपको गांव जाना है, मान लीजिए आपका गांव है सोलापुर या कोल्हापुर, या मान लीजिए आपका घर गुजरात है या और कहीं पे है, दूर है ना, तो आप कैसे जाओगे? आप पैदल तो जा नहीं पाओगे, तो आपको उसके लिए बस लेना पड़ेगा या फिर ट्रेन लेनी पड़ेगी या फिर हवाई जहाज़ से भी बहुत लोग जाते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से सैर करने के लिए, भ्रमण करने के लिए हमें अलग-अलग यातायात मतलब आवागमन करने के लिए हमें साधनों की ज़रूरत पड़ती है, और वो साधन क्या हैं? बस, ट्रेन, कार, ये सारी चीज़ें। तो पहले मैं आपको यहाँ पे सारी पिक्चर का बता देती हूँ कि ये पिक्चर क्या-क्या दिया गया है और किस तरह से आपको लिखना होता है। तो जब कभी भी आपको ऐसे चित्र दिए गए हों तो आपको लिखना कैसे है वो मैं आपको समझा देती हूँ। आपको सभी चित्र बहुत ही ध्यान से देखने हैं। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है पीने का पानी, वो ध्यान दीजिए क्या लिखा हुआ है। बस स्थानक लिखा हुआ है, तो ये मतलब ये जो सीन है, ये जो चित्र है वो कहाँ का है, ये जगह कहाँ का है, बस स्थानक मतलब कहाँ का, बस स्टॉप का, जहाँ पे आप बस पकड़ने जाते हो। बस स्टॉप पे आपने देखा होगा इस तरह से लिखा होगा फलाट क्रमांक वन, फलाट क्रमांक टू, फलाट क्रमांक थ्री। तो ये क्यों लिखे होते हैं? क्योंकि उसी के अनुसार ये बस खड़े होते हैं। अभी मैं आपको समझा रही हूँ, उसके बाद मैं आपको लिख के भी समझाऊंगी, मतलब मैं आपको लिखा हुआ समझाऊंगी किस तरह से आप एग्ज़ाम में लिख सकते हो वो बताऊंगी मैं आपको। तो आप अच्छे से ध्यान से सुनिए जो मैं आपको समझा रही हूँ, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पे देख रहे हो दो बसें खड़ी है यहाँ पे और एक बस खड़ी है यहाँ पे भी।
और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? आपकी यात्रा सुखद हो। यहाँ पे क्या लिखा गया है? स्वच्छ गृह, ठीक है, स्वच्छता गृह, कुछ इस तरह से लिखा हुआ है। और उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे बस पे भी कुछ लिखी लिखा हुआ है, राष्ट्रीय संपत्ति हमारी संपत्ति। तो ये तो ट्रेन में भी लिखा हुआ था, लिखा हुआ होता है कि ट्रेन आपकी आ, मतलब कि आपकी संपत्ति है, राष्ट्रीय संपत्ति है, ठीक है। राष्ट्रीय संपत्ति मतलब क्या? हमारे देश की हमारी संपत्ति है। जैसे हम अपनी चीज़ों की किस तरह से देखभाल करते हैं, नुकसान नहीं करते, वैसे ही हमें बस हो, ट्रेन हो, उसका नुकसान नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो हमारे देश की धरोहर है, हमारे देश की चीज़ें हैं वो, तो उससे हमें फ़ायदा मिलता है, हमारी सरकार को फ़ायदा मिलता है, तो उसे हमें नुकसान नहीं करना चाहिए, ठीक है। सो, देखिए अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे एक बस चालक है, जो ड्राइवर है, वो यहाँ पे बैठा हुआ है, एक बस यात्री यहाँ पे बैठा हुआ है और कुछ सामान भी बस के ऊपर रखा गया है जो कि किसका है? यात्रियों का है। कुछ यात्री बस में से निकल रहे हैं, कुछ यात्री बस पकड़ने के लिए जा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे देखिए आप तो दो लोग यहाँ पे आ रहे हैं, मतलब यात्रा करके अपनी आ रहे हैं। और आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी ये लोग भी क्या कर रहे हैं, जा रहे हैं यात्रा करने के लिए। और यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे एक समाचार पत्र विक्रेता है जो कि समाचार पत्र बेच रहा है। यहाँ पे ये जो आप देख रहे हो ये कुछ बेच रहा है, आई थिंक कुछ ठंडा बेच रहा है, शीतल पेय है जो कि वो बेच रहा है पीने के लिए पानी की, गर्मी का मौसम है। अब यहाँ पे आप देखो तो पंखा भी लगाया गया है। यहाँ पे आप देखो तो एक भोंपू जो स्पीकर होता है वो भी लगाया गया है। पंखा के क्यों लगाया गया? क्योंकि यहाँ पे लोग यात्री लोग बैठे हैं तो उनको ठंडक देने के लिए गर्मी में। और यहाँ पे देखिए कूड़ादान दिया गया है, दो रखा गया है, दिया नहीं गया मतलब रखा गया है ताकि लोग कूड़ा कूड़े को यहाँ वहाँ ना फेंकें, ठीक है। तो अब चलिए हम इसे लिखना कैसे है, आप परीक्षा में लिखोगे कैसे, तो वो हम लिखते हैं, ठीक है। बस स्थानक, पहले आपको इस तरह से लिखना है, बस स्थानक। हम सबको घूमना बहुत पसंद है, कभी परिवार के साथ, कभी मित्रों के साथ। सफ़र करने में बहुत मज़ा आता है। सैर का अर्थ होता है यात्रा या भ्रमण। सैर पर जाने के लिए हम भिन्न प्रकार के साधनों का प्रयोग करते हैं। आवागमन के तीन साधन हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या बोला गया है, यहाँ पे ये बोला गया है कि आवागमन का मतलब क्या होता है? आवागमन का होता है मतलब कि आने जाने के लिए तीन मुख्य साधन हैं। क्या क्या? Thal maarg, Jal maarg, Vaayu maarg. तो हम तीन रास्तों से जा सकते हैं। पहला तो Thal maarg मतलब रोड, जो सड़क है, सड़क के माध्यम से हम जा सकते हैं। सड़क पे चलने वाली कौन कौन सी गाड़ियां हैं? तो मोटर कार हैं, साइकिल हैं, बाइक है, ठीक है, कार है और बहुत सारे हैं, ट्रैक्टर, बस, ट्रक, ये सब तो रोड पे ही चलते हैं, ठीक है। और Jal maarg से चलने वाली कौन से वाहन होते हैं? Jal maarg से कौन से वाहन चल सकते हैं? तो जो शिप होती है, जहाज़, पानी वाली जहाज़, नौका, जो कई सारी नाव होती है छोटी बड़ी, कार्गो शिप होती है, इलेक्ट्रिक वाला भी होता है जहाज़ जो कि इलेक्ट्रिक से चलता है, ठीक है, इलेक्ट्रिक। और कई सारे ऐसे होते हैं जो फ्यूल से चलते हैं, कई सारे ऐसे होते हैं जो बोट में, जो बोट होता है उसमें कुछ आ, उसमें कुछ यंत्र लगे होते हैं जिससे कि आप उस पर आप अपने पैरों के थ्रू उसे चला सकते हो। और एक बोट, एक नाव तो ऐसी होती है जिसमें चप्पू चला के चल उसे चला सकते हैं। तीसरा होता है Vaayu maarg, मतलब हवा के माध्यम से, जैसे कि हवाई जहाज़, उसके माध्यम से भी हम क्या कर सकते हैं, उसके माध्यम से भी हम यात्रा कर सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे Thal maarg के बारे में। Thal maarg क्या होता है? Thal maarg के अंतर्गत सड़क सड़क मार्ग, रेल मार्ग आता है। मतलब सड़क मार्ग और मार्ग के बीच में आपको और लिखना है, और रेल मार्ग आता है। अब रेल मार्ग जो है, रेल मार्ग की बात करें तो रेल मार्ग, ट्रेन कभी आप रोड पे चलते हुए देखा है आपने? या फिर जो ट्रेन का रास्ता होता है, ट्रेन की पटरी होती है, उस पर दूसरे गाड़ी नहीं चल सकते, उस पर बस नहीं चल सकती, उस पर उस पर सिर्फ और सिर्फ ट्रेन चलने के लिए वो बना गया है, बनाया गया है। तो रेल मार्ग अलग होता है, लेकिन है तो रोड ही, सड़क पे ही चलता है। एक रेल पटरी बिछाई जाती है जिस पे कि रेल चलती है, ट्रेन चलती है, ठीक है। सो bus sthanak काफ़ी बड़े और खुले मैदान में बना हुआ है। हमने देखा कितना बड़ा खुला मैदान था, क्योंकि बड़ी बड़ी बसें वहाँ पे रहनी है तो छोटा तो रहेगा नहीं। bus sthanak में तीन बसें खड़ी हैं, हमने देखा। यहाँ बसें फलाट क्रमांक अर्थात बस स्टैंड नंबर के अनुसार खड़ी हैं। जैसे नंबर वन पे तो नंबर वन वाली जो बस है वही रहेगी, दूसरी पे दूसरा आएगा, इस तरीके से तो बस स्टैंड का जो नंबर है उसके अनुसार बसें खड़ी रहती हैं। एक और यात्रियों के लिए पानी पीने की भी व्यवस्था की गई है, हमने देखा पानी पीने की व्यवस्था की गई थी। एक बस पर एक सूचना अंकित है, बस एक सार्वजनिक राष्ट्रीय संपत्ति है। राष्ट्रीय संपत्ति मतलब हमारे देश की संपत्ति है, हमें उसका नुकसान नहीं करना चाहिए, अर्थात हमें उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। जैसे हम अपने चीज़ों की देखरेख करते हैं, देखभाल करते हैं और कद्र करते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से हमें हमारे बस, ट्रेन, इनकी भी हमें आ, क्या करनी चाहिए, ध्यान देना चाहिए, उसे नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। बस स्थान bus sthanak पर शुभे एक शुभेच्छा भी लिखी हुई थी। क्या लिखी हुई थी? आपकी यात्रा सुखद हो। हमने देखा था आपकी यात्रा सुखद हो लिखा गया था। यह शुभकामना भी लिखी है। परिसर में एक समाचार पत्र विक्रेता समाचार पत्र बेच रहा है, एक व्यक्ति शीतल पेय बेच रहा है और वहीं पर एक बच्चा अपने पिता से उस शीतल पेय खरीदने के लिए कह रहा है। यहाँ पे आप अगर अगर आपको क्लियर ना हो कि ये क्या बेच रहा है तो आप ऐसा लिख सकते हो कि यहाँ पे एक व्यक्ति कुछ खाने पीने की भी चीज़ें बेच रहा है और एक बच्चा अपने पिता से उसे खरीदने के लिए कह रहा है या फिर जिद कर रहा है।
बस चालक यात्रियों का इंतज़ार कर रहा है। जो ड्राइवर था, हमने देखा वो किस तरीके से बस खाली है तो एक ही दो आदमी बैठे हैं तो बाकी लोगों का वो इंतज़ार कर रहा है कि बस भरेगा तो ही तो बस चलेगा। बस स्थानक में बैठने की व्यवस्था की गई है। यहाँ पे पूर्ण विराम आएगा, फुल स्टॉप। कुछ यात्री बैठकर अपनी बस का इंतज़ार कर रहे हैं, जबकि कुछ यात्री बस में बैठे हैं और कुछ यात्री अपनी यात्रा पूरी करके वापस अपने घर को जा रहे हैं। यहाँ पे भी फुल स्टॉप। और कुछ बस में बैठने के लिए जा रहे हैं। यहाँ पे फुल स्टॉप नहीं लगाएंगे तो भी चलेगा, पर एक कॉमा लगा दीजिएगा। एक बस में कुछ यात्री बैठे हैं और उस बस की छत पर यात्रियों का सामान भी रखा है। बस स्थानक के दोनों ओर कूड़ेदान की भी व्यवस्था की गई है ताकि लोग कूड़ा यहाँ वहाँ ना फेंकें। हमने देखा था कि वहाँ पर जो हमने बस स्थानक था वहाँ पे एक पंखा भी लगा हुआ था और एक भोंपू भी लगा हुआ था। तो भोंपू इसलिए लगा हुआ था, तो आप लिख सकते हो कि यहाँ पे एक तरफ बस स्थानक में भोंपू और पंखा भी लगाया गया है। पंखा यात्रियों के लिए लगाया गया है ताकि उन्हें सुविधा हो गर्मी में उन्हें हवा देने के लिए। और जो भोंपू है वो किस लिए लगाया गया था, ताकि जो भी सूचना देना हो यात्रियों को वो दे सकें भोंपू के द्वारा, ठीक है। बस स्थानक पर यात्रियों की सुविधा के लिए स्वच्छता गृह भी बना है। बस, यहाँ पे एक पूर्ण विराम। बस एक स्थल मार्ग परिवहन है। आप यहाँ पे Thal maarg लिखना, स्थल मत लिखिए, सिर्फ थल लिखिए, ठीक है। Thal maarg परिवहन है। तो इस तरीके से आप लिख सकते हो इसके बारे में। और अगर आप और कुछ अच्छे तरीके से लिख सकते हो तो ज़रूर लिखिए यहाँ पे। तो यहाँ पे हमने देखा आज जो सैर का है उसका एक पार्ट देखा हमने, हमने देखा बस स्थानक के बारे में। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी बंदरगाह के बारे में, ठीक है। बंदरगाह भी क्या है, एक दूसरा मार्ग है जाने आने के लिए, यातायात के लिए एक परिवहन है। तो उसके द्वारा भी क्या किया जाता है, यात्राएं की जाती हैं। बहुत पुराना ये विधि है, पुराना बहुत मतलब पुराना प्राचीन ये साधन है बंदरगाह, ठीक है। सामान को आने लेके जाने के लिए, आने के लिए, लोगों के आने जाने के लिए एक पुराना साधन है। तो ये हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। और ये जो वीडियो मैं बनाऊंगी उसका लिंक मैं इस वीडियो के नीचे जो अभी आप देख रहे हो, तो बंदरगाह वाला वीडियो का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। तो आप वहाँ से जाके बंदरगाह का भी वीडियो देख सकते हो, या फिर आप प्लेलिस्ट में, चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप देखोगे कि कक्षा छः की हिंदी जो है, ठीक है, कक्षा छठी की हिंदी में आप जाओगे तो आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए।